नमस्ते, मेरा नाम है कांचर्ट हो रहे, मैं आपको दुकान बदलने से आपको क्या फाइदे हो सकते हैं, ये बताने के लिए हम सब इकठा हुए हैं, तो शुरू करते हैं, ज्यादा बहुत जाया नहीं करते हैं, कि आज देखो, भाई और बैनों, कि आप लोग किसी न किसी दुकान से खरीदारी कर रहे हो, कि जैसा एक छोटा सा बच्चा है, वो जनम भी लेता है, तो उसके पहले उसके लिए खरीदारी होती हैं, होती है ना, और एक आदमी या एक इनसान, अगर मुरुत भी होता है, तो उसके लिए भी खरीदारी होती हैं, मिस जनम से पहले और मरिन के बाद भी हम लोग क्या है तो consumer है क्या है consumer है हम लोग ग्राहक है यह आप सभी लोग मांते है कि हम लोग ग्राहक है ग्राहक है तो हम लोग किसी न किसी दुकान से तो खरीदारी करते है जो जो चीजे हमें हर महीने लगती है हर महिने जो चीजे लगती है हम वो किसी X, Y, Z शौप से किसी रामू, शामू के दुकान से या हम लोग दीमाट से बिग बजार से या किसी नुकड के शौप से हम लोग खरीदारी करते हैं क्यों करते हैं यहां से खरीदारी क्योंकि हमें रोज सुबह उठने से रात तक की चीजे लगती रहती है लेकिन हम लोग अगर ये दुकान से खरिदारी करते हैं बेंजे आप पता सकते हैं कि आपके शादी को कितने साल हो गए पन्रा साल हो गए बेंजे आपके शादी को कितने साल हो गए 25 साल देखो अभी हम लोग इनका उदारण लेते हैं कि अगर 25 साल शादी को हो गए है तो खरिदारी के आपने हर महने खरिदारी करनी पड़ती है तो हर 25 साल में हर साल में 12 महने रहते हैं तो हम लोग क्या कर रहे हैं यहां पर माइटिप्लिकेशन करके कितने मंथ से वो निकाल रहे हैं तीन सो महने आपने खरिदारी की है हर मंथ आपने खरिदारी की है आप बता सकते हैं कि कितने की खरिदारी आपने की रहेगी कितने की खरिदारी आपने की रहेगी साथ हजार साथ हजार देखो इनका कहना है कि साथ हजार तो तीन सो मैंने अगर हमने साथ हजार की खरिदारी की है तो कितने का खर्चा किया हमने 21 लाग का खर्चा किया 21 लाग का खर्चा किया है कभी लगा था कि आपने इतना खर्चा किया है नहीं आपका सवाल जवाब क्या रहेगा नहीं तो यह जो 21 लाख है यह आपको मैं पूछूंगी कि यह MRP के उपर आपको मिले क्या MRP के नीचे कभी आपको चीजे मिली क्या नहीं तो यहाँ पर क्या होगा कि आप यह शॉप से ले रहे हो अगर आप शॉप बदलते हो दुकान बदलते हो तो आपको क्या फायदे मिलेंगे पहला फायदा मिलेगा कि 15 से 20 का आपको MRP के नीचे आपको कीमत पर चीजे मिलेगी जो छपी हुई चीजों के उपर छपाई की रहती है जो दाम रहता है उससे आपको 15 से 20 से परतीशत नीचे आपको यह सामान मिलेगा आपको लेना पसंद है? हाँ तो यह आपका पहला फायदा देखिए यह 21 लाप तो आपके खर्चे हो गए कभी आपको यह MRP के नीचे नहीं मिला दूसरा फायदा यहाँ पे होगा कि जब भी आप खरीदारी करते हो तो आपको 10 10% की प्रोडक्ट्स आपको absolutely free मिलेंगे यह जो प्रोडक्ट्स है आपको free मिलेंगे आज तक कभी ऐसा हुआ था? कि यहाँ से अपने दुकानदार से खरीदारी कर रहे थे इसने कभी दिवाली के टाइम क्रिस्मस के टाइम इद के टाइम आपको बताया कि यह चीजे भाबी आपके लिए free आप हमारे से खरीदारी करते हो तो आपके लिए यह गिफ ऐसे कभी मिला था? लेकिन यहाँ पे आप एक से तेरा तारी, एक से सत्रा तारी, बीस से तीस तारी में इस लगबख हर महीने यहाँ पे offers रहते हैं आप जब भी खरीदारी करते हो तो आपको यह 10 तका चीजे free मिलती है और यह भी आपका जो संसारे उसमें उपयोग में आने वाली चीजे आपको free मिलती है अब यह तीसरा फाइदा हम लोग देखते है कि आज तक अपने कितने साल? 25 साल में इस 300 महने लगबख खरीदारी की है 7000 की और मुझे तो लगता है कि 7000 से जादा हमारा कर्चा होता है लेकिन हमने 17000 का उदारण लिया है लेकिन यहाँ पे आपको हमेशा हर महने आप खरीदारी करते हो लगातार खरीदारी करते हो तो उसके ऊपर कुछ ओफर मिली गया कि बबबख पहले महने आपने 2050 प्लस की प्रड़क्ट खरीदे दूसरे महने भी खरीदे तीसरे महने खरीदारी की चोथे महने पाचमे महने चटे महने ऐसे आज तक तो कर रहे हो आज तक आप हर महने खरीदारी कर रहे हो तो कभी यहाँ पे आपको धाई हजार की चीजे हर साथवे महिने में हर साथवे महिने में free मिलेंगी totally free मिलेंगी अगर percentage में हम फाइदा निकालते हैं तो ये फाइदा है 17 टका कभी दिया आपके shop की पर ने कि आप लगातार हर महिने खरीदारी कर रहे हो तो आपको तो सात्वे मैने में ऐसे फाइदे मिले हैं, लेकिन यहां से यह दुकान से आप यह दुकान का बदलाव लाते हो, तो आपको यह फाइदे मिलने वाले हैं, अभी चोथे फाइदे के बारे में हम लोग सोचते हैं, देखते हैं, कि चोथा फाइदा ऐसे है, कि आज तक यह 21 ल मेठ लेकिन यहां पे पाँच यहां प्र ही है मलते हैं यहां प्रहुक pseudo लगती बदगर में लाश्र commissions के बारे मे empleem होख चाहट यह को यह जो यही है वी फाइदे के बारे में अम लोग सोचते हैं तो आज क्या होता है कि आज हम जिससे ला रहे हैं, वहांसे कभी-कभी चीजे फ्री मिलती है, चमच मिलता है, बाउल मिलता है, लेकिन कभी-कभी वो दुकानदार हमें वो चीज भी देता नहीं है, वो बोलता है भाबी, स्टॉक खतम हो गया, और हमें जाके उसके पास परसेंटेज देखते है, बीस टका, दस टका, तीसरा फाइदा सत्रा टका, और चोथा फाइदा शुरुआत में आपको पास टका और आगे जाके ये फाइदा बीस टका तक बढ़ने वाला है, लेकिन हम सिर्फ पास टका यहां पे ले रहे, फिर भी 52 परसेंट का फाइदा मिस अब साथ हजार की चीजे ले रहे हो, साथ हजार का खर्चा कर रहे हो, तो आपको बीस टका, मिस कितना हो गया, चौदा सो रुपए का, यहां पे आपको कीमत कम करके चीजे मिलेंगी, रैट, तो ये चीजे कितने में मिल गई, पाच हजार चेसो में मिल गई, फ्री ची इसके अलावा यह 7000 के ऊपर आपके अकाउंट में यह जो तीसरा फाइदा है 200 से दैसो रुपए अकाउंट में वापस आएंगे तो यहीं कितने में हो गया 4650 और इसके अलावा यह जो बेनीफिट है 17 टखा का बेनिफिट है यह अलक से तो आप दुकान बदलना चाहोगे बढ़िया बात है तो आपको अगर यह दुकान आपको बदलना है तो आपको यह जो फॉर्म है यह फॉर्म आपको भरना पड़ेगा इसके लिए आपको फ्री जोईनिंग है यहाँ पे डीटेल्स भरने है और आपकी आधार कार्ड की कॉपी है उसको लिंक करने है क्योंकि बिजनिस जो है लीगल है यह शॉप जो है लीगल है तो आपको यह फॉर्म भरके आपका आईडी लेना पड़ेगा और आपको खरीदारी करनी पड़ेगी दुक दुकान बदलने से 52% का फायदा आपको मिलेगा और यहाँ पे आपको कोई भी पैसे भरने नहीं है जुडने के लिए और सिर्फ आप यहाँ पे दुकान बदल के आपकी खरीदारी कर सकते हो और आपका जो गुनाफा है वो आप कमा सकते हो यह जो हमने प्लान बताया इसक इंपावर्मेंट प्लान ग्राहक को जादा से जादा फायदे कैसे मिल सकते हैं यह हमने आज आपको बताया आपको अगर यह अच्छा लगा है तो आप जिस जिनके साथ बैठे हैं उनके साथ जुड सकते हैं और आपके फायदे ले सकते हैं काचन टोमरे में स्टीच अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो दूसरों लोगों के साथ आप शेयर भी कर सकते हैं और हमसे भी जुड़ना चाहते हैं तो हमसे भी आप जुड़ सकते हैं धन्यों